दोस्तों रियलमी की तरफ से Realme 6 Pro users के लिए एक और अपडेट यहाँ पर रिलीज़ की गई है। लगातार दूसरी अपडेट यहाँ पर रिलीज़ की गई है। आपको पता होगा कि A thirty seven previous version था जो कि रिलीज़ किया गया था। अगर वहाँ पे उसकी चेंज लॉग की हम बात करें तो बहुत सारे चेंज लॉग वहाँ पर दिखाए गए थे, लेकिन वो चेंजेस आपके फ़ोन में अपडेट के बाद देखने को नहीं मिले थे। तो इस बार एक नई अपडेट आई है ए थर्टी सेवन के बाद ए थर्टी नाइन।
और आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ चेंजेस हमारे फ़ोन में देखने को मिलते हैं। चलिए सीधा यहाँ पे चलते सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन में। यहाँ पर आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट में एक नोटिफिकेशन आई हुई है। तो चलिए डिटेक्टिंग यहाँ पे हो रही है। ए थर्टी नाइन वर्जन है जो कि one ninety six M B की है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको डाउनलोड में यहाँ पर डाउनलोड नाउ पे क्लिक करके आपको दिखाते हैं चेंज लॉग को। तो डाउनलोड में हमने इसको लगा दिया है। जब तक ये डाउनलोड होती है हम जल्दी से देख लेते हैं इस वाले अपडेट में क्या कुछ चेंज लॉग दिखाए गए हैं रियलमी की तरफ से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें आपको मिल जाती है अक्टूबर के सिक्योरिटी पैच, गेम स्पेस को ऑप्टिमाइज़ किया गया है। और गेम ऑफ स्पेस के बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे कॉल को भी ऑप्टिमाइज़ किया गया है। कॉल सेटिंग इंटरफेस को यहाँ पे इसके लेआउट को चेंज किया गया है। सेटिंग्स के अंदर बहुत सारे टूगल आइकॉन दिए गए हैं और सनसेट से सनराइज टूगल आइकॉन आइकॉन फोर्ट में दिया गया है। तो दोस्तों ये तो पिछली अपडेट में भी थी और यहाँ पे दोस्तों बात करें ये तो देखेंगे बाद में, लेकिन नीचे की तरफ अगर बढ़ते हैं तो सुपर पावर सेविंग मोड के अलावा multi-user feature जो कि पिछले अपडेट में आपको दिखाए गए थे लेकिन देखने को नहीं मिला था। तो इस वाले अपडेट को हम अपडेट करने के बाद वेरीफाई करेंगे multi-user feature. दोस्तों ये multi-user feature जो है ना, सेकेंड स्पेस जो आपको रेडमी के फ़ोन्स में देखने को मिलते हैं वही ये मल्टी यूज़र फीचर्स है। तो इसको देखेंगे अपडेट के बाद। यहाँ पे वीडियो को स्किप करते हैं और अपडेट को कर देते हैं पूरा। तो दोस्तों हमने वीडियो को स्किप कर दिया है और फ़ोन जो है हमारा डाउनलोड कर चुका है अपडेट को 94% तक। तो थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे तो बहुत जल्द ही ये जो है लगभग समाप्त होने को है। यहाँ पे फोकस करके आपको बता देते हैं हम। और 97% जो है डाउनलोड हो चुकी है हमारी अपडेट और ओवरऑल ये जो अपडेट है वो डाउनलोड कंप्लीट लगभग हो चुकी है। तो चलिए यहाँ पे 100% डाउनलोड कर लिया है। अपडेट नाउ पे क्लिक कर देते हैं और अपडेट करके देख लेते हैं कि क्या कुछ चेंजेज हमें देखने को मिलते हैं। अपडेट नाउ पे क्लिक किया, पैकेज वेरीफाई हो रही है और यहाँ पर फ़ोन जो है हमारा अपडेट होने के लिए तैयार है। यहाँ पे देखिए अब फ़ोन जो है हमारा शट डाउन हो चुका है और फिर से ये जो है अपडेट अब शुरू हो जाएगी। फ़ोन ऑन हो रही है यानी कि अब अपडेट होगी। तो दोस्तों जब तक फ़ोन हमारा अपडेट होता है वीडियो को हम स्किप करते हैं, चूँकि अपडेट होते होते चार से पाँच मिनट का वक्त लग ही जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे चार मिनट लगभग शो हो रही है। तो चलिए जल्दी से हम इसको स्किप करते हैं या फिर इस वीडियो को कर देते हैं फॉरवर्ड।
तो दोस्तों वीडियो को हमने फॉरवर्ड किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट जो है लगभग कंप्लीट हो चुकी है और अब जो है हमारा फ़ोन रीस्टार्ट होगा। तो फ़ोन के ऑन होने तक का इंतज़ार कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली फ़ोन जो है हमारा ऑन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट के बाद चेंजेज ऐसे तो देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन सबसे पहले हम वेरीफाई करेंगे यहाँ पर मल्टी यूजर फीचर्स को, जो कि पिछली बार दिखाई तो गई थी लेकिन मिली नहीं थी। तो सबसे पहले अपडेट वाले सेक्शन में जाके यहाँ पर देख लेते हैं कि कुछ शो तो नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे अभी भी ए थर्टी नाइन का अपडेट जो है मुझे डाउनलोड अपडेट नाउ पे यहाँ पे क्लिक करने के लिए ऑप्शन मिल रही है, तो शायद ये एरर होगा। चलिए यहाँ पे अब पहले मल्टी यूजर फीचर को चेक कर लेते हैं कि ये मल्टी यूजर फीचर जो है हमें देखने को मिलते हैं कि नहीं। उसके बाद फिर से हम यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन में आके चेक करेंगे कि ये टेम्प्रोरी है या फिर परमानेंटली यहाँ पे शो हो रही है। तो चलिए यहाँ पे डायरेक्टली हम सर्च कर लेते हैं मल्टी यूज़र फीचर। तो मल्टी यहाँ पे हमने टाइप किया है और यहाँ पर देखिए दोस्तों मल्टी यूज़र की यहाँ पे ऑप्शन आ चुकी है, यूज़र एंड अकाउंट्स में आपको देखने को मिलेंगे। तो गेस्ट मोड पे हम क्लिक करके एक यहाँ पे जो है दोस्तों इंटर करके देख लेते हैं कि सेकेंड स्पेस, जिसे हम रेडमी के फ़ोन्स में जिस नाम से जानते हैं, तो जी हाँ दोस्तों ये वही चीज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन जो है हमारा सेकेंड स्पेस यानी कि मल्टी यूज़र गेस्ट मोड में इंटर कर गया है। और यहाँ से जो है आप एक ही साथ इससे इसके जो है फीचर्स दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में बताएं बताएंगे आपको कि वीडियो चूँकि लंबा हो चुका है। तो दोस्तों ये थी अपडेट Realme 6 Pro को मिलने वाली। आपको अपडेट मिला कि नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपडेट नहीं मिला है तो थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे, बहुत जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगी। अभी जाके अपने फ़ोन के सेटिंग्स में अपडेट वाले सेक्शन को चेक कर लीजिए, हो सकता है ये अपडेट आपको मिल जाए। चूँकि अपडेट बहुत पहले से रिलीज हुई है, यहाँ पे थोड़ी डिले मुझे मिली है, तो हो सकता है आप जब तक ये वीडियो देख रहे हो आपको ये अपडेट मिल चुकी होगी। तो फिलहाल आज की वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डिटेल वीडियो बहुत जल्द ही आ रही है मल्टी यूजर फीचर्स की, आप बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं किसी और वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.